औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे द सोलर सिस्टम। कल हमने पढ़ा पोल स्टार्स के बारे में, कॉन्स्टलेशंस के बारे में, तो आज हम पढ़ेंगे the solar system. Solar system इसमें क्या क्या आता है? सबसे पहले इसमें सन आता है, उसके बाद एट प्लैनेट्स इसमें आते हैं, सैटेलाइट्स भी इसमें आते हैं, इसमें सेलेस्टियल बॉडीज़ भी आते हैं जिनको हम एस्टेरॉइड्स और मीटोराइड्स भी कहते हैं। ये यहाँ से जो एस्टेरॉइड्स में जो बेल्ट है, यहाँ से इसका एस्टेरॉइड्स ये मार्स और जुपिटर के बीच में जो होता है, इसका जो पाथ होते हैं वो इन दोनों के बीच में होते हैं, उसको बोलते हैं एस्टेरॉइड्स। ये यहाँ पे प्लैनेट्स है, यहाँ पे सन है। ये एक फैमिली जैसे होते हैं, उसको हम सोलर फैमिली भी बोलते हैं, जिसमें से हेड कौन होता है? सन, क्योंकि सन ही उनको जो है रोशनी और गर्मी फराहम करता है। सबसे पहले इसमें सन आता है, ये इसमें सेंटर आता है। सोलर सिस्टम का जो सेंटर होता है वो सन होता है। सन एक स्टार है, ये तो मैंने आपको पहले भी पढ़ाया। ये किससे बना हुआ है? हॉट गैस से बना हुआ है, होता है, जिससे ये रोशनी और गर्मी पैदा करता है। इसमें एक पुलिंग फोर्स भी होता है जिससे ये बाइंड करता है, ये सोलर सिस्टम जो उसको जो है बाइंड, इसको बाइंड करता है। अब अगर हम बात करें डिस्टेंस के लिहाज से कि सन है वो कितना दूर है अर्थ से, कितना दूर है हमारे प्लेनेट अर्थ से, ये कितना दूर है, तो ये तकरीबन डेढ़ सौ मिलियन किलोमीटर यानी कि पंद्रह करोड़ किलोमीटर जो है सन से दूर है। मैं आपको मिसाल दूंगा, आप किलोमीटर आपको कैसे समझ आएगा, यानी कि यहाँ से दिल्ली तक तकरीबन आठ सौ नौ सौ किलोमीटर है, तो हमें आपको पता होगा दिल्ली तक हमें कितना टाइम लगता है। और अगर हम बात करें कि सन जो है कितना दूर है हमसे, तो ये तकरीबन डेढ़ सौ यानी पंद्रह करोड़ किलोमीटर, यानी कि ये ज़मीन से बहुत बहुत दूर होता है। दियर वो बाकी इसमें आप प्लैनेट्स की बात करेंगे, प्लैनेट्स एट प्लैनेट्स होते हैं। अगर हम डिस्टेंस के, अगर हम सन से जो है उनकी डिस्टेंस के लिहाज से देखेंगे तो ये सबसे पहले कौन आता है, नज़दीक जो होता है सन के वो मरकरी होता है, उसके बाद वेनस होता है, फिर अर्थ, फिर मार्स, फिर जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर यूरेनस एंड फिर लास्ट पे आता है नेपच्यून। प्लेटो को भी 2006 से पहले प्लैनेट माना जाता था, लेकिन 2006 के बाद अब इसको ड्वार्फ प्लैनेट कहते हैं। अगर आपको याद रखना हो एट प्लैनेट्स का नाम आपको याद रखना है तो आपको एक सिंपल सा सेंटेंस याद रखना है जिससे आप इसके नाम याद रख सकते हो, यानी कि my very efficient mother just served us nuts. इनमें से जो पहला लेटर आता है वो फिर ये प्लैनेट्स को रिप्रेजेंट करता है। जैसे माई, माई एम, इसमें पहला लेटर आता है एम मीन्स मरकरी, फिर वेरी वी मीन्स वीनस, फिर एफिशिएंट ई मीन्स अर्थ।
ये बाकी सारे जो एट प्लैनेट्स होते हैं, जो सोलर सिस्टम में पाए जाते हैं, ये मूव करते हैं। किसके अराउंड मूव करते हैं? ये सन के अराउंड मूव करते हैं। इनका एक फिक्सड पाथ होता है, जिसको हम ऑर्बिट भी बोलते हैं। सबसे नज़दीक जो प्लैनेट अर्थ के हैं, वो मरकरी हैं और जो वीनस जो होता है, मरकरी को तकरीबन अट्ठाईस दिन लगते हैं एक चक्कर को कंप्लीट करने में, एक राउंड, वन राउंड कंप्लीट करने में इसको अट्ठाईस डेज़ लगते हैं। इसको टाइम क्यों कम लगता है? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा नज़दीक सन के ज़्यादा नज़दीक होता है। अगर हम वीनस की बात करें, वीनस का जो इसको हम अर्थ ट्विन भी कहते हैं, क्योंकि इसकी जो शेप और साइज़ है वो बिल्कुल हमारे अर्थ अर्थ के जैसे होते हैं। अब अर्थ की बात करें, अर्थ एक ऐसा प्लेनेट है जहाँ पे इंसान ज़िंदा रह सकता है, जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट होती है, जहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे पानी भी है, यहाँ पे वाटर भी है, और यहाँ पे आफ्ताब की रोशनी इतनी मतलब इतनी ही रोशनी होती है जितनी गर्मी हमें मिलती है, जितनी हमें ज़रूरत होती है। तो इसी वजह से फिर अर्थ पे जो है लाइफ एग्जिस्ट होती है। अगर एरिया के लिहाज से देखेंगे तो ये सबसे फिफ्थ लार्जेस्ट प्लेनेट माना जाता है। इनके जो पोल्स होते हैं जैसे नॉर्थ पोल और साउथ पोल, वो थोड़े से फ्लैट होते हैं, जिसकी वजह से हम इसकी शेप को क्या बोलते हैं, जियोइड भी बोलते हैं। यहाँ पे दो चीज़ें मैंने आपको बोला कि दो चीज़ें ऐसी हैं जिससे लाइफ जो है एग्जिस्ट होते हैं। एक तो एयर होता है जिसमें ऑक्सीजन होता है और बाकी जो पानी होता है, जो पानी हम पीते हैं। अगर पानी और एयर यहाँ पे नहीं होता तो शायद यहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट नहीं होती हैं। जैसे बाकी प्लैनेट्स हैं वहाँ पे जो लाइफ एग्जिस्ट नहीं होती है, क्यों नहीं होती है? क्योंकि वहाँ पे जो ना तो पानी है ना तो वहाँ पे ऑक्सीजन पाया जाता है। अर्थ को हम ब्लू प्लैनेट्स भी कहते हैं क्योंकि जो ज़मीन का जो दो तिहाई हिस्सा होता है वो इसका जो सरफेस एरिया होता है तो टू थर्ड सरफेस एरिया जो होता है वो पानी से भरा हुआ होता है, इसलिए हम उसको ब्लू प्लैनेट्स भी कहते हैं। क्योंकि अगर हम ऊपर स्पेस की तरफ जाएंगे फिर अर्थ की तरफ देखेंगे तो जितना हम ऊपर जाएंगे उतना हमें अर्थ थोड़ा छोटा दिखेगा और ये थोड़ा सा ब्लू दिखेगा। ये क्यों ब्लू क्यों दिखेगा ये? क्योंकि इस इसमें पानी ज़्यादा होता है, तो जिसकी वजह से हम उसको ब्लू प्लैनेट भी बोलते हैं। अब मून की बात करते हैं। मून सैटेलाइट है। सैटेलाइट्स हम उनको बोलते हैं जो प्लैनेट्स के अराउंड मूव करते हैं। मून जो होता है ये तकरीबन तीन लाख तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर जो है हमसे दूर हैं। अगर हम दोनों को कंपेयर करें सन और ये सन जो होता है वो पंद्रह करोड़ किलोमीटर और ये साढ़े तक तक लगभग साढ़े तीन लाख किलोमीटर दूर होता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये सन जो है कितना दूर, अर्थ से कितना दूर है। लेकिन फिर भी जो सन है वो हमें वो हीट जो और जो लाइट प्रोवाइड करता है।
ये मून जो होता है, ये मैंने आपको पहले भी बोला है कि ये अर्थ के अराउंड मूव करता है, उनको तकरीबन सत्ताईस दिन लगते हैं। इतना ही, इतने ही दिन उसको टाइम लगता है एक स्पिन को कंप्लीट करने में, जिसके वजह से, इसी की वजह से हम इसको फिर हम इसका जो दूसरा साइड है वो हम नहीं देख पाते नहीं देख पाते हैं। मून में जो मून यानी कि चाँद पे हम जो है नहीं रह सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो है कंडीशन ऐसी नहीं होते हैं जो फेवरेबल, जो लाइफ के लिए फेवरेबल हो। इसमें माउंटेन्स भी होते हैं, इसमें प्लेन्स भी होते हैं। अब हम, अगर आपने गौर किया होगा, जब शाम के दौरान रात को हम चाँद की तरफ़ देखते हैं तो हमें कहीं पे शेडोज दिखते हैं, काला थोड़ा सा कहीं पे ब्राइटनेस ज़्यादा होता है, कहीं पे कम होता है। ये क्यों होता है? क्योंकि जो ये भी इसमें जो होते बहुत पहाड़ होते हैं, कहीं पे प्लान्स होते हैं, जिसकी वजह से जो इसकी जो शक्ल जो एक जैसे नहीं होते हैं, कहीं पे शेड होते हैं, कहीं पे थोड़ा सा ब्राइटनेस भी होता है। उसके बाद एस्टेरॉयड्स हमने पढ़ा, एस्टेरॉयड्स भी ये भी, भी ये भी सन के अराउंड मूव करते हैं। ये थोड़े टिनी बॉडीज़ होते हैं, छोटे छोटे बॉडीज होते हैं, ये जो है सन के अराउंड मूव करते हैं, इनको हम बोलते हैं एस्टेरॉयड्स। इनका मैंने आपको बोला कि इनका एक फिक्स्ड पाथ होता है, बेल्ट होता है, जिससे ये चक्कर लगाते हैं, सन के अराउंड चक्कर लगाते हैं। मार्स और जुपिटर के बीच में इनका जो है पाथ होता है, जिससे वो फिर ये चक्कर लगाते हैं। इसके बाद मीटराइट की बात हो गई। मीटराइट होता है छोटे छोटे जो रॉक्स के टुकड़े होते हैं, उनको हम मीटराइट्स बोलते हैं। ये भी मूव करते हैं, सन के अराउंड मूव करते हैं। हमने हम देखा है कि कहीं कभी कभी कभार ये जो मीटराइट होता है वो हमारे अर्थ की तरफ आते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो मीटराइट्स होते हैं जब ये नीचे गिरने लगते हैं अर्थ की तरफ, लेकिन जो फ्रिक्शन होता है, जो एयर से इनका जो फ्रिक्शन बनता है, फिर वो फ्रिक्शन की वजह से फिर वो जल जाते हैं, बर्न हो जाते हैं, फिर वो ज़मीन तक नहीं पहुंच पाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी मीटराइट होते हैं जो फिर ज़मीन पे गिर जाते हैं। तो ये बात हुई प्यारे बच्चों, हम सोलर सिस्टम के बारे में आपने पढ़ा। लेकिन अब हम बोलेंगे सोलर सिस्टम किस में पाया जाता है। जब हम रात की तरफ आसमान की तरफ देखते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि एक वाइट ग्लोइंग पाथ जैसा दिखता है हमें, सफ़ेद जैसा वो ऊपर दिखता है हमें। तो वो क्या होता है, वो सफ़ेद जैसा वो उसकी जो लाइट होता है वो स्टार्स की वजह से होती है, जो हम आसमान पे देखते हैं। जब हम रात की तरफ वहाँ रात की तरफ उनकी तरफ आसमान की तरफ देखेंगे तो एक जो है वाइट ग्लोइंग पाथ जैसा दिखेगा, तो इसको हम बोलते हैं मिल्की वे, मिल्की वे गैलेक्सी बोलते हैं। यानी कि इसमें करोड़ों बिलियंस ऑफ स्टार्स पाए जाते हैं। हमारा जो सोलर सिस्टम है, वो एक इसका एक पार्ट होता है। ऐसे ऐसे बहुत सारे सोलर सिस्टम, करोड़ों में सोलर सिस्टम पाए जाते हैं, गैलेक्सी में पाए जाते हैं। इसको हम बोलते हैं मिल्की वे गैलेक्सी। ऐसे गैलेक्सीज और भी होते हैं, जैसे कि करोड़ों गैलेक्सीज दुनिया में पाए जाते हैं, जिससे वो यूनिवर्स बन जाता है। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक यूनिवर्स में कितने ये गैलेक्सीज होते हैं, इस कितने सोलर सिस्टम, कितने प्लैनेट्स होते हैं। तो ये कायनात जो है, इन चीज़ों से बना हुआ होता है। तो आज हमने यहाँ हमने ये टॉपिक ख़त्म किया। तो नेक्स्ट पे हम इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे।